स्वागत है आपका अपने YouTube channel Edu Hub online classes में। दोस्तों सीबीएसई और आरसीएसई की असेसमेंट स्कीम को मंजूरी मिल गई है। नई दिल्ली की जो अपडेट आई है वो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने सीबीएसई और आरसीएसई की परीक्षाओं को रद्द करने के लिए फैसले को चुनौती देने वाली याचिकाओं को खारिज कर दिया है। साथ ही छात्रों के परीक्षा पैटर्न का मूल्यांकन करने के लिए बोर्ड की ओर से लाई गई इवैल्यूएशन स्कीम को आगे बढ़ाने की भी अनुमति दे दी है। जस्टिस जस्टिस ए एम खानविलकर और जस्टिस दिनेश माहेश्वरी ने बेंच ने बुधवार को सीबीएसई कंपार्टमेंट और प्राइवेट एग्जाम रद्द करने की मांग वाली ग्यारह छात्रों की याचिका पर भी सुनवाई की। इस पर केंद्र सरकार ने कहा कि स्टेट और सेंट्रल बोर्ड को एक ही नियमों में नहीं बांधा जा सकता। हर बोर्ड के अपने नियम कायदे हैं, वे अपने हिसाब से असेसमेंट पॉलिसी तैयार करने का अधिकार रखते हैं। इसके साथ ही कोरोना महामारी में स्टूडेंट्स को सुरक्षित रखना ज्यादा जरूरी है, इसीलिए एग्जाम नहीं करवाया जा सकता। बेंच ने छात्रों को मूल्यांकन स्कीम या परीक्षा में बैठने में किसी एक विकल्प को चुनने की मांग को ठुकरा दिया है। इसके साथ ही बारहवीं के फिजिकल एग्जाम जुलाई में ही आयोजित कराने से भी कोर्ट ने इनकार कर दिया है। कोर्ट ने इवैल्यूएशन स्कीम में स्कूलों द्वारा धांधली की आशंका को आरोप में आरोप पर भी किसी तरह का आदेश देने से मना कर दिया है। बेंच को बताया गया कि इसके लिए बाकायदा एक रिजल्ट कमेटी बनाई गई है और कमेटी में स्कूल के अलावा बाहरी सदस्य शामिल होंगे। स्टूडेंट्स को मूल्यांकन के फॉर्मूले पर आपत्ति। स्टूडेंट्स को पेरेंट्स की और वरिष्ठ वकील विकास सिंह ने कहा कि अब कोरोना संक्रमण के मामले में कम हो, होने लगे हैं तो ऐसे में फिजिकल एग्जाम करवाए जाने चाहिए। उन्होंने तर्क दिया कि एक सीनियर मैथ्स टीचर भी आरसीएसई के आरसीएसआई और सीबीएसई के मूल्यांकन के तैयार फॉर्मूले को नहीं समझ पा रहा तो स्टूडेंट्स कैसे समझेंगे। 15 अगस्त से 15 सितंबर के बीच होंगे सीबीएसई एग्जाम। तीन सोमवार को हुई सुनवाई के दौरान बेंच ने कहा कि दोनों ही केंद्रीय बोर्ड के बारहवीं के मूल्यांकन मानदंड में समानता होनी चाहिए, साथ ही रिजल्ट की घोषणा भी एक साथ करनी चाहिए। शीर्ष अदालत ने दोनों बोर्ड को पेश कर दिया कि क्राइटेरिया को स्वीकार कर लिया और सुनवाई के दौरान बोर्ड ने बताया कि 31 जुलाई को नतीजे घोषित किए जाएंगे। साथ ही हर हालात सामान्य हुए तो एग्जाम 15 अगस्त से 15 सितंबर के बीच कराए जा सकते हैं। ऑप्शनल एग्जाम में मिले अंकों को ही फाइनल माना जाएगा। अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने बताया कि उन्नीस सौ उनतीस से सीबीएसई अपनी सेवाएं दे रही है। इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ, पहले क-, कभी नहीं हुआ। इस फॉर्मूले को हमने एक्सपर्ट कमेटी के साथ डिजाइन किया है। दसवीं कक्षा के बोर्ड एग्जाम और सब्जेक्ट ग्यारहवीं और बारहवीं से अलग होते हैं दोस्तों। तो सीबीएसई का ये फॉर्मूला है। दसवीं के पांच सब्जेक्ट में जिन तीन छात्रों ने सबसे ज्यादा स्कोर किया होगा, उन्हीं को रिजल्ट तैयार करने के लिए चुना जाएगा। ग्यारहवीं के पांचों विषय और बारहवीं कक्षा की यूनिट टर्म या प्रैक्टिकल में प्राप्त अंकों को रिजल्ट का आधार बनाया जाएगा और दसवीं और ग्यारहवीं के नंबर को तीस तीस परसेंट और बारहवीं के नंबर को चालीस परसेंट वेटेज दिया जाएगा। जो बच्चे परीक्षा देना चाहते हैं उन्हें के लिए हालात सामान्य होने पर अलग परीक्षा की व्यवस्था भी करवाई जाएगी दोस्तों। तो ये अपडेट आई थी जो मैंने आपसे शेयर की और इस तरह के अपडेट पाने के लिए दोस्तों आप हमारे Edu Hub Online Classes को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। ठीक है दोस्तों, thank you, have a nice day, bye bye.